हमलावर आए 20 मिनट तक भयंकर त्रासदी मचाई, डेढ़ सौ से ज़्यादा लोग मार दिए और उसके बाद मेन दरवाजे से ऐसे निकल गए जैसे इन्होंने कुछ किया ही नहीं हो। दूसरा सवाल ये उठता है कि जहाँ हमला हुआ वो था क्रोकस सिटी हॉल, और ये हॉल ऐसा नहीं कि कहीं जंगलों में हो, कहीं पहाड़ियों में हो जहाँ पर पुलिस को पहुँचने में वक्त लगे। जानकर हैरान होंगे कि ये सिटी हॉल मौजूद है रूस की राजधानी मॉस्को के सेंट्रल में, यानी कि यहाँ से रूस के राष्ट्रपति का घर बहुत ही नज़दीक है, रूस की संसद तो और भी ज़्यादा करीब है। उसके बावजूद 20 मिनट तक ना पुलिस का पता था ना ही सुरक्षा एजेंसियों को। इतना ही नहीं, तीसरा सवाल ये उठता है कि अमेरिका कह रहा है कि हमने हफ्तों पहले नहीं महीनों पहले रूस को बता दिया था कि जी आपके देश में आतंकी हमला होगा। यहां तक कि अमेरिका ने एक पब्लिक वार्निंग भी जारी करी थी कि रूस के अंदर कहीं भी किसी भी कॉन्सर्ट में, किसी भी बड़े हॉल में एकत्रित ना हो, क्योंकि आतंकी रूस के अंदर हमला कर सकते हैं, खासकर कि इस्लामिक स्टेट के आतंकी। उसके बावजूद रूसी सरकार ने इस वार्निंग को गंभीरता से नहीं लिया। उल्टा रूस के राष्ट्रपति पुतिन ने इस वार्निंग का अभी 19 तारीख को ही पब्लिक में मजाक भी उड़ाया, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। चौथा सवाल उठता है कि अमेरिका को पता कैसे चला कि रूस के अंदर हमला होने वाला है, क्या इसमें अमेरिका का हाथ है? वो भी मैं आपको बताऊंगा। इसके बाद जो आखिरी सवाल है वो ये उठता है कि क्या रूस की राजधानी मॉस्को इतनी ज़्यादा असुरक्षित है कि वहां पर पांच आतंकी घुस आते हैं, हमला करते हैं और उसके बाद राजधानी मॉस्को को छोड़ भी जाते हैं। इतना ही नहीं, राजधानी से वो इतना दूर निकल जाते हैं कि ऑलमोस्ट रूस के बॉर्डर पर पहुंच जाते हैं। यानी कि आप खुद सोचिए कि रूस की राजधानी मॉस्को जो इतनी पॉपुलेटेड सिटी है, वहां पर भीड़ भाड़ भी होती है, वहां पर कई जगह ट्रैफिक जैम भी लगता है, यानी कि इन सबको पार करने में कुछ घंटे तो लगते ही हैं। यानी कि बड़ी आराम से उन्होंने हमला किया, आराम से मेन गेट से निकलकर वो गाड़ी में बैठे, राजधानी मॉस्को को कुछ घंटे तक आराम से ड्राइव करके पार किया और फिर कुछ और घंटों तक ड्राइव करने के बाद वो ऑलमोस्ट सुरक्षित तरीके से रूस की बॉर्डर भी पार करने जा रहे थे, यानी कि रूस की पहुंच से दूर होने जा रहे थे। इससे आप अंदाजा लगाइए कि कितनी बड़ी सुरक्षा चूक है। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको इन सवालों के जवाब दूं, इस हमले की कुछ डिटेल जान लीजिए, लेटेस्ट अपडेट कि क्या-क्या अब तक हो चुका है। तो देखिए, हुआ यह कि कल देर रात सात बजकर पचपन मिनट पर रूस के टाइम के अनुसार हमला शुरू होता है। पांच की संख्या में आतंकी क्रोकस सिटी हॉल में घुसते हैं और करीबन बीस बजकर तीन मिनट यानी कि आठ बजकर तीन मिनट पर रात को वो गोलीबारी शुरू करते हैं। पहले वो ऑडिटोरियम के बाहर के लोगों को मारते हैं, उसके बाद जो मेन ऑडिटोरियम था जिसमें करीबन छह हजार लोग बैठे हुए थे, प्ले देख रहे थे, उन पर अंधाधुंध गोलीबारी करते हैं। ये कांड 10 मिनट तक चलता है और उसके बाद आठ बजकर तेरह मिनट पर वो मेन दरवाजे से, जी हाँ जो मेन गेट है, वहाँ से अंधाधुंध फायरिंग करते हुए गाड़ी में बैठकर निकल जाते हैं। अब तक का जो लेटेस्ट आंकड़ा है, डेढ़ सौ से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, सैकड़ों की संख्या में लोग गंभीर रूप से घायल हैं। लेकिन ये मरने वालों का आंकड़ा और भी तेज़ी से बढ़ेगा। इसका कारण ये है कि जो सिटी हॉल है, वहाँ पर उन्होंने गोलीबारी तो करी ही, साथ ही आग भी लगा दी, जिससे कि जो लोग वहाँ बैठे हुए थे, जो छुपे हुए थे, उनके ऊपर सिटी हॉल की छत जलकर गिर गई। और इस वक्त रूसी अथॉरिटीज मलबा हटाने का काम तेजी से कर रहे हैं ताकि अगर कोई जिंदा निकले तो उसे जल्द से जल्द बचाया जा सके। वहीं बात करें हमलावरों की तो आप जानकर हैरान होंगे कि हमला करने के बाद भी शुरुआती 12 से लेकर 14 घंटे में रूसी अथॉरिटीज को यह पता ही नहीं था कि आतंकी है कहाँ। वो तो भला हो रूस के ब्रायंस्क राज्य के पुलिस अफसरों का, जिन्होंने हमले के बाद एक इलाके में नाकाबंदी करके रखी हुई थी और वहां पर इन आतंकियों की गाड़ी गुजर रही थी। और जैसे ही पुलिस अफसरों ने इस गाड़ी को रुकने का आदेश दिया चेकिंग के लिए, तो इन्होंने उल्टा रफ्तार तेज कर दी, जिसके बाद पुलिस अफसरों में और इन आतंकियों के बीच में मुठभेड़ होती है और जो पुलिस अफसर हैं वो जबरदस्त लोहा लेते हैं आतंकियों से, जिनमें से एक को वहीं पर मार गिराया जाता है, चार गाड़ी में भाग जाते हैं। लेकिन उसके बाद पुलिस अफसर सेना को और स्पेशल यूनिट को इन्फॉर्म करते हैं कि यहाँ से आतंकी गुजरे हैं। उसके बाद स्पेशल ऑपरेशन चलाया गया और अब तक तीन आतंकी जिंदा पकड़े जा चुके हैं और एक की तलाश अभी जारी है। वहीं ये भी कंफर्म हो चुका है कि ये पांचों ही आतंकी तजिकिस्तान से थे। जी हाँ, ये तजिकिस्तान से थे। इनमें से कुछ तो रूस की राजधानी मॉस्को में ही काम भी करते थे। वहीं बात करें हमले की, तो इस हमले की जिम्मेदारी आईएसआईएस ने ली है, यानी कि इस्लामिक स्टेट ने। और वहीं जब इंटरोगेशन हुई है तो कुछ अर्ली वीडियोस भी निकलकर सामने आई है इन आतंकियों की, जिनमें से एक ने बताया है कि हमें टेलीग्राम के जरिए रिक्रूट किया गया था, उसके बाद हमें करीबन पाँच हजार डॉलर देने का वादा किया गया और हमें हथियार दिए गए और ये काम करने को कहा गया। लेकिन रूस की एजेंसियां अभी इस पर विश्वास नहीं कर रही हैं, इसीलिए रूस ने कहा है कि हमने एक स्पेशल जांच कमेटी बना दी है जो कि इसकी जांच करेगी और फाइनल रिपोर्ट राष्ट्रपति पुतिन को सौंपेगी। वहीं बात करें राष्ट्रपति पुतिन की, तो करीबन 20 घंटे बीत चुके हैं, उनकी तरफ से एक भी शब्द नहीं आया है इस मामले पर। और आने वाले कुछ घंटों के अंदर पूरी संभावना है कि पुतिन जब आखिरी आतंकी पकड़ा जाएगा उसके बाद राष्ट्र को संबोधित करेंगे, फिर तब कुछ और बातें पता लगने की भी संभावनाएं हैं। इसी बीच अमेरिका ने भी खुलासा किया है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अमेरिका ने कहा है कि हमने इस हमले की जानकारी महीनों पहले रूस को दे दी थी कि कुछ आतंकी हैं जो आपके देश में हमला कर सकते हैं, इसलिए सावधान रहिएगा, लेकिन रूस ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। उसके बाद आप स्क्रीन पर देखिए, अमेरिका का जो दूतावास है रूस के अंदर, उसने बयान जारी किया था अब से कुछ ही हफ्तों पहले कि कोई भी अमेरिकी नागरिक रूस में किसी भी पब्लिक मीटिंग में या किसी भी रैली में, इसके अलावा किसी भी कंसर्ट हॉल या मॉल में ना जाएं, क्योंकि एक आतंकी हमला होने की संभावनाएं हैं।
इसके बाद जब 19 मार्च को, यानी कि अब से मात्र चार दिन पहले, व्लादिमीर पुतिन से पूछा गया कि जी अमेरिका कह रहा है कि आपके देश में आतंकी हमला हो सकता है और वो वार्निंग जारी कर रहे हैं, तो इस पर पुतिन ने कहा था कि ये सब बकवास है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, ये व्लादिमीर पुतिन का ऑफिशियल बयान है और जो स्क्रीनशॉट मैं रूस के राष्ट्रपति पुतिन की ऑफिशियल वेबसाइट से आपको दिखा रहा हूं। इसमें पुतिन साफ-साफ कह रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये तो पश्चिमी देशों की साजिश है रूसी लोगों को डराने की। यानी कि ये बात तय है कि रूस ने इस वार्निंग को शायद गंभीरता से नहीं लिया। वहीं सवाल ये भी उठ रहे हैं कि एक कंसर्ट हॉल रूस के राष्ट्रपति और संसद के बहुत ही ज्यादा करीब था, आतंकी हमला करते हैं, 20 मिनट तक वहां रुकते हैं और उसके बाद मेन गेट से हमला करते हुए निकल जाते हैं। पुलिस आधे घंटे तक कर क्या रही थी? इसके अलावा जो रूस की खुफिया एजेंसी है एफएसबी, उस पर भी सवाल उठ रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि चलो पुतिन ने सीरियसली नहीं लिया, वो तो पॉलिटिशियन है, लेकिन आप तो एक खुफिया एजेंसी हो, आपको तो इस चीज को क्रॉस चेक करना चाहिए था। भले ही आपके दुश्मन ने वार्निंग दी है, लेकिन आपको क्रॉस चेक करने का फर्ज तो बनता ही है। अगर आप ढंग से क्रॉस चेक कर लेते तो शायद सैकड़ों रूसियों की जान बच जाती। लेकिन जो भी हो, हम सभी को रूसियों के लिए प्रार्थना करनी चाहिए, क्योंकि इस वक्त वो अपने 21वीं सदी की सबसे बड़ी ट्रेजेडी से गुजर रहे हैं और जैसे जैसे मलबा हटेगा मृतकों की संख्या बढ़ने की संभावनाएं हैं। ऐसे में प्रभु से प्रार्थना यही है कि ज्यादा से ज्यादा लोग जिंदा बचें।